हेलो, मैं चंद्रिका राजपूत Gopinath Kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे खजूर बॉल्स। खजूर हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। खजूर खाने से हमारे बोन्स और हार्ट स्ट्रांग होते हैं और खजूर खाने से हमारे जो शरीर की कमजोरी है वो दूर हो जाती है और तुरंत स्फूर्ति आती है। तो ये खजूर किसी न किसी तरह से हमें खाना चाहिए। आज हम खजूर के बॉल्स बनाएंगे और इसमें हमने ढेर सारा ड्राई फ्रूट ऐड किया है, तो ये बहुत फ़ायदेमंद है। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करें। यहाँ मैंने 500 ग्राम खजूर लिया है। ये खजूर एकदम सॉफ्ट खजूर आता है, वो हमें लेना है। तो ये 500 ग्राम खजूर और इसके अलावा हम ड्राई फ्रूट में लेंगे काजू, बादाम, अखरोट और पिस्ता। इन चारों का हमने ऐसे टुकड़ा कर दिया है। तीन चम्मच जितना नारियल का बुरादा और एक चम्मच खसखस। अब हम खजूर में से जो भी इनके सीड्स है वो सारे निकाल देंगे। ये बहुत सॉफ्ट है तो ये हाथ से ही निकल जाएगा। और इस तरीके से हम सारे खजूर को हम इसकी सीड से अलग कर लेंगे। अब हम गैस ऑन करके गैस पर कढ़ाई रख देंगे और जो हमारे पास एक खसखस है उसको हम बस थोड़ा सा ही सेक लेंगे। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तब तक ही सेकना है। अब इसको हम तुरंत दूसरी प्लेट में डाल देंगे, वरना ये ज़्यादा सेक जाएगा। अब वही कढ़ाई में हम एक चम्मच घी डाल देंगे। अब हम सारे ड्राई फ्रूट जो हमने कट करके रखे हैं वो हम सेक लेंगे। तो यहाँ पहले हम बादाम का टुकड़ा ऐड करेंगे और बादाम जब तक आधा सेक जाए इसके बाद हम इसमें काजू का टुकड़ा ऐड करेंगे। तो गैस की फ्लेम हमें मीडियम टू लो ही रखनी है। वैसे हम लो रखें तो ही अच्छा है, वरना ये बहुत जल्द जल जाता है। तो इसको हमें थोड़ा सा ही सेकना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे काजू का टुकड़ा। इसको भी हम थोड़ा सेक लेंगे। गैस की फ्लेम हमने बिल्कुल लो रखी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अखरोट और पिस्ता।
इसको भी हम आधी मिनट जितना ही सेक लेंगे। इसको बहुत कम समय ही सेकना है। थोड़ा सा इसको हम सेक ले तो अच्छा लगता है। वैसे हम कच्चा भी यूज़ कर सकते हैं, पर थोड़ा सेक लेंगे तो इसका टेस्ट बढ़िया आएगा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे नारियल का बुरादा। गैस को हम बंद कर देंगे। नारियल का बुरादा, ये सारे ड्राई फ्रूट गर्म है तो इसमें ही सेक जाएगा। सिर्फ हमें मिक्स ही करना है। अब इसको भी हम दूसरी प्लेट में डाल देंगे। अब वही कढ़ाई में हम फिर से एक चम्मच भर के घी लेंगे। ये जमा हुआ घी है, अगर पिघला हुआ हो तो दो चम्मच जितना लेना। अब हम इसमें ऐड करेंगे खजूर। गैस की फ्लेम अभी भी हमें मीडियम टू लो ही रखनी है, हाई फ्लेम नहीं करनी, इस बात का हमें ध्यान रखना है। ये थोड़ी ही देर में, वैसे तो एकदम सॉफ्ट ही खजूर है, इसलिए थोड़ी देर में एक मावा जैसा इसका टेक्सचर बन जाएगा। तो इसको हम इस तरीके से कंटिन्यू चलाते हुए मिक्स कर देंगे ताकि वो एक सॉफ्ट डो जैसा तैयार हो जाए। तो थोड़ी ही देर में ये हमारा खजूर का एकदम सॉफ्ट डो जैसा तैयार हो गया है। बस हमें इतना ही सेकना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट। गैस को हम बंद कर देंगे। ड्राई फ्रूट हमें सिर्फ मिक्स ही करना है, गैस ऑन नहीं रखना। इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करके ठंडा होने के लिए दूसरी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये थोड़ी ही देर में ठंडा हो जाएगा। इसको हम थोड़ा सा फैला देंगे ताकि जल्द ठंडा हो जाए। अब हम ये ठंडा हो गया है तो हाथ में थोड़ा सा घी लगा देंगे, दोनों हथेली में घी लगा देंगे। अब इसके हम बॉल्स तैयार कर लेंगे। इसके बॉल्स हम नींबू के जितने तैयार कर लेंगे। अगर आप चाहो तो इसका पीस भी बना सकते हो। तो इस तरीके से हम सारे बॉल्स तैयार कर लेंगे। खजूर हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, तो खजूर को हमें विंटर में तो अवश्य खाना चाहिए। चाहे इसका ऐसा पाक बनाओ या फिर इसको दूध में मिला के पियो, किसी भी तरीके से हमें खजूर का सेवन करना चाहिए। और बच्चे को हम इस तरीके से हम बॉल्स बना के देंगे तो वो इसको बहुत पसंद भी आएगा और खा भी लेंगे। वैसे वो खजूर नहीं खाएगा।
यहाँ हमारा खजूर का बॉल्स तैयार हो गया है। अब हम इसको आधा खसखस वाला कर देंगे और आधा नारियल का बुरादा वाला। वैसे तो हम ये नारियल का बुरादा और खसखस मिक्स कर दे तो भी चलेगा, पर मैंने यहाँ इस तरीके से किया है। अब ऐसा करने से ये, ये बॉल्स जो है वो एक दूसरे आपस में चिपकेंगे भी नहीं और ये खाने में भी हमें बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि खजूर के साथ हम ये नारियल का बुरादा ऐसे खाएंगे तो अच्छा लगेगा। हम बॉल्स के ऊपर गार्निशिंग के लिए पिस्ता का जो हमने स्लाइस करके रखा है वो हम रख देंगे। तो इस तरीके से हम सारे बॉल्स नारियल के बुरादा और खसखस वाला कर लेंगे और ऊपर हम पिस्ता की स्लाइस रख देंगे। तो इस तरीके से हमारे सारे बॉल्स तैयार हो गए हैं। इसको रोज़ाना एक दो बॉल्स खा लो, ये शरीर में तुरंत एनर्जी पैदा करेगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना ताकि मेरा जो भी नया वीडियो आए इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। फिर मिलेंगे हम एक नए रेसिपी के साथ।